हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल में रजनीश किचन। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आज आप देख रहे हैं, हम बनाएँगे हिमाचल की एक ऑथेंटिक रेसिपी अरबी के पकौड़े। थोड़े से ट्विस्ट के साथ बनाएँगे हम रेसिपी। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक ईजीएस्ट सी रेसिपी के साथ और हिमाचल की बहुत ही ज़्यादा फेमस रेसिपी के साथ। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे चुलई के कुछ पत्ते ले लिए हैं और अरबी के कुछ पत्ते ले लिए हैं। आप यहाँ पे एक अरबी के पत्ते भी ले सकते हैं, हमने यहाँ पे मिक्स करके बना रहे हैं। अगर आपके पास अरबी के पत्ते ज़्यादा हैं तो आप सिर्फ अरबी के पत्ते ले लें। तो हमने इनको बारीक बारीक काट के रख लिया है। तो अब हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम अरबी के पत्ते और चुलई के पत्ते जो काट के रखे हैं वो डालेंगे। फिर हम इसमें तीन बड़े चम्मच डालेंगे बेसन। फिर हमने इसमें चावल का आटा डालेंगे दो बड़े चम्मच और उसी के साथ डालेंगे हींग। सात से आठ दाने हमने हींग के डाले हैं। हल्दी डालेंगे आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। उसी के साथ हम डाल देंगे हरी मिर्च कटी हुई। फिर हम इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर। फिर नमक डालेंगे। नमक आपने अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है। फिर आपने इसे थोड़ा सा पानी डाल के हमने इसका एक घोल बना लेना है। एक थिक सा हमने मटेरियल बना लेना है इसका। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने इसका एक थिक सा डोसा बना लिया है। तो यहाँ पे हमने इडली का बर्तन लिया है, उसको हम ग्रीस कर लेंगे। आप इसको स्टीमर में भी स्टीम कर सकते हैं। तो इसको हमने पहले ग्रीस कर लेना है थोड़ा सा तेल लगा के। फिर हमने इसके छोटी सी टिक्कियाँ बनानी है या छोटे छोटे पेड़े बना लेने हैं। ऐसे हमने इसकी छोटी छोटी टिक्कियाँ बना के हर एक इडली में रख देनी है। तो हमने ऐसी सारी टिक्कियाँ बना के रख ली हैं। फिर हम इसे स्टीम करेंगे। तो हमने यहाँ पे पतीले में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। फिर हम इसमें डाल देंगे ये और इसको हमने कुछ टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए हमने इसको स्टीम होने देना है।
10 से 15 मिनट के बाद आपने इसकी गैस बंद करके इसकी जैसे ही सारी गैस जो कुकर के अंदर होगी वो निकलने देनी है। फिर आप इसको निकाल के देखेंगे, इसमें आप फॉक या चाकू से डाल के देखें, अगर वो आराम से निकल जाती है, कोई आपको अंदर गीला सा ना लगे, तो इसका मतलब आपकी अच्छी तरह परफेक्ट कुक हो चुकी है। फिर जो हमने एक एक टिक्की ली थी उसको हमने इसे चेक कर लेना है। फॉक एकदम साफ़ निकलनी चाहिए। तो ये अच्छी तरह स्टीम हो चुके हैं। फिर जो हमने एक एक टिक्की बनाई थी उसको हमने बीच में से काट लेना है, क्योंकि ये पतली होगी और क्रिस्पी ज़्यादा होगी, फिर काफ़ी स्वाद लगेगी। तो ऐसे हमने बीच में से काट लेना है। कढ़ाई में हमने सरसों का तेल गर्म होने के लिए रख देना है। जैसे ही तेल अच्छी तरह गर्म हो जाएगा फिर हम इसमें डालेंगे अरबी के पकौड़े फ्राई होने के लिए। जब ये नीचे से अच्छी तरह लाल हो जाए तब आप इसको पलट दें। इसको हमने तब तक दोनों साइड से कुक करना जब तक दोनों साइड ये रेडिश गोल्डन कलर नहीं आ जाता। तो जैसे ही अच्छी तरह फ्राई हो जाएंगे, जैसे आप देख रहे हैं, फिर ये खाने के लिए एकदम तैयार है। इतनी इजी रेसिपी है, आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखें फ्रेंड्स, और हिमाचल की बहुत फेमस रेसिपी है। सो थैंक यू फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.